Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में कोरोना के अड़तीस सौ पच्चीस मरीज मिले, एक्टिव केस सत्रह हजार के पार। झारखंड में कोरोना के अड़तीस सौ पच्चीस मरीज मिले हैं, जो रांची से पंद्रह सौ तैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ तिरानवे, बोकारो दो सौ सोलह, हजारीबाग एक सौ तिरपन, धनबाद तिरानवे, रामगढ़ तिरासी, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ पचहत्तर, कोडरमा अड़तालीस, पलामू सड़सठ, देवघर एक सौ अड़सठ, गुमला अड़तीस, गिरिडीह सत्रह, खूंटी एक सौ चार, लातेहार अट्ठाईस, सिमडेगा चौहत्तर, सरायकेला खरसावां पचास, गढ़वा छब्बीस, लोहरदगा पचपन, चतरा पंचानवे, गोड्डा चौंतीस, जामताड़ा सत्तर, साहेबगंज चौदह, दुमका छिहत्तर, पाकुड़ से पाँच मरीज मिले हैं। झारखंड के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची बहत्तर सौ तीस, पूर्वी सिंहभूम सत्ताईस सौ संतावन, बोकारो एक हज़ार तिरासी, हजारीबाग छः सौ पैंतालीस, धनबाद आठ सौ नवासी, रामगढ़ पाँच सौ इक्यावन, पश्चिमी सिंहभूम छः सौ अड़तीस, कोडरमा छः सौ तिरसठ, पलामू दो सौ छः, देवघर छः सौ चालीस, गुमला एक सौ साठ, गिरिडीह एक सौ तेईस, खूंटी तीन सौ उनचालीस, लातेहार एक सौ सैंतीस, सिमडेगा दो सौ अड़सठ, सरायकेला खरसावां एक सौ बासठ, गढ़वा एक सौ पच्चीस, लोहरदगा एक सौ अंठावन, चतरा दो सौ चौहत्तर, गोड्डा एक सौ चौबीस, जामताड़ा एक सौ अट्ठाईस, साहेबगंज तेईस, दुमका एक सौ निन्यानवे, पाकुड़ में चौबीस मरीज एक्टिव हैं। झारखंड के मौसम में बड़ा बदलाव के आसार। झारखंड में रविवार से मौसम में बड़ा बदलाव होने वाला है। बता दें, उत्तर पश्चिम एवं समीप के मध्य भाग में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। वहीं पाँच दिन तक बारिश की संभावना के बीच मौसम केंद्र ने मेघ गर्जन और वज्रपात का येलो अलर्ट भी जारी किया है। अगले बहत्तर घंटे तक राज्य में कहीं-कहीं कोहरा भी छाया रहेगा। जानकारी के मुताबिक उत्तर भारत में सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से राजस्थान में शुक्रवार से साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने लगा है। इसका असर 9 जनवरी से झारखंड के पलामू प्रमंडल समेत आसपास के इलाकों में दिखेगा। आरोग्य दूत बनकर सहपाठियों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करेंगे छात्र। जेसीईआरटी जिला शिक्षा परियोजना और तकनीकी पार्टनर सेंटर फॉर कैटेराइजिंग के सहयोग से स्कूल हेल्थ एंड वेलनेस कार्यक्रम के तहत शिक्षकों का प्रशिक्षण अंतिम चरण में पहुंच गया है। बता दें, अब स्कूलों में आरोग्य दूत का चुनाव किया जाएगा, जो अपने सहपाठियों के बीच स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता कार्यक्रम संचालित करेंगे। ये आरोग्य दूत छठी से बारहवीं तक के दो-दो छात्र होंगे। सभी वर्ग से एक छात्र और एक छात्रा का चयन किया जाएगा, जिन्हें आरोग्य दूत प्रशिक्षित करेंगे। आरोग्य दूत के चयन के लिए जेसीईआरटी की ओर से सभी जिलों के डीईओ को शुक्रवार को ही पत्र लिखकर जानकारी उपलब्ध कराने को कहा गया है। बता दें, 16 जनवरी तक छात्रों का चयन कर सूची उपलब्ध कराने का भी निर्देश दिया गया है।
कोरोना से जंग के लिए करे 60 दिन की तैयारी। राज्य में संक्रमण की रफ्तार और तेजी को देखते हुए पहले ही स्वास्थ्य विभाग का अनुमान था कि 15 जनवरी तक एक्टिव मरीजों की संख्या 20,000 के पार जाएगी, लेकिन जो स्थिति है उसमें यह आंकड़ा पाँच दिन पहले ही पार हो सकता है। बता दें, इसे देखते हुए स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने राज्य के सभी डीसी को जिले में उपचार की व्यवस्था सुदृढ़ करने का निर्देश दिया। इसमें कहा गया है कि अगले 60 दिनों की जरूरतों का आकलन कर सभी तैयारी सुनिश्चित की जाए ताकि मरीजों की संख्या बढ़ने पर समस्या नहीं हो। होम आइसोलेशन के लिए सौ रक्षा पोर्टल बनाने का निर्देश। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव ने सभी उपायुक्तों को होम आइसोलेशन के लिए विस्तृत दिशा निर्देश भी जारी किया है। उन्होंने इसके लिए सौ रक्षा पोर्टल सौ रक्षा डॉट एन आई सी डॉट इन को जिले में सक्रिय करने का निर्देश दिया है। बता दें, कोविड पॉजिटिव बिना लक्षण वाले वैसे मरीज जो होम आइसोलेशन के इच्छुक हो, इस पोर्टल पर मोबाइल नंबर व S R F I D के माध्यम से रजिस्टर्ड कर सकते हैं। पोर्टल पर पूरा विवरण देने के साथ ही उन्हें होम आइसोलेशन के लिए आवेदन करना होगा, जिसके बाद जिला प्रशासन द्वारा होम आइसोलेशन का निर्णय लिया जाएगा। देवघर से स्पाइस जेट और इंडिगो जल्द भरेगी उड़ान। बाबा बैद्यनाथ धाम जाने वाले भक्त के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें, देवघर में जल्द ही हवाई यात्रा शुरू होने वाली है। इसके लिए स्पाइस जेट और इंडिगो ने मंजूरी दे दी है। बता दें कि देवघर एयरपोर्ट में रनवे की टेस्टिंग सफलतापूर्वक संपन्न हो गई है। टर्मिनल पूरी तरह से तैयार होने के बाद जल्द ही विमानों का आवागमन शुरू हो जाएगा। इसके लिए एयरलाइंस कंपनियों ने भी अपनी तैयारी शुरू कर दी है। स्पाइस जेट और इंडिगो के मार्केटिंग ऑफिसर ने दो दिन तक देवघर एयरपोर्ट का जायजा लिया। मालूम हो कि दोनों एयरलाइंस कंपनियों ने देवघर से हवाई सेवा शुरू करने के लिए संवैधानिक मंजूरी दी है। दिल्ली के कनॉट प्लेस में बन रहा नया झारखंड भवन। झारखंड के भवन निर्माण विभाग ने दावा किया है कि दिल्ली के कनॉट प्लेस में बन रहा झारखंड भवन इस वर्ष के अंत तक बनकर तैयार हो जाएगा। बता दें, सत्तर डिसमिल जमीन पर सात फ्लोर का नया झारखंड भवन बनाया जा रहा है। यह पूरी तरह पाँच सितारा ग्रीन बिल्डिंग और जीरो एनर्जी भवन होगा। टर्न की बेसिस पर किए जा रहे झारखंड भवन के निर्माण और पूर्ण साज सजा पर लगभग सत्तर करोड़ रुपए खर्च होने का आकलन किया गया है। बता दें, झारखंड भवन के ग्राउंड फ्लोर पर उत्कृष्ट श्रेणी का रेस्तरां और इंडस्ट्रियल रसोई तैयार किया जाएगा। छत्तीस दिनों के बाद काम पर लौटे एचईसी कर्मचारी। एचईसी कर्मियों द्वारा बकाया वेतन भुगतान की मांग को लेकर छत्तीस दिनों से चली आ रही हड़ताल शुक्रवार को खत्म हो गई है। बता दें, एचईसी के तीनों प्लांट में प्रबंधन की पहल पर शुक्रवार को कर्मियों ने मशीनें चालू कर दी। शुक्रवार को एचईसी कर्मियों द्वारा हड़ताल समाप्त करने की जानकारी प्रबंधन द्वारा सीएमडी नवीन सिंघल व भारी उद्योग मंत्रालय के संयुक्त सचिव को दूरभाष पर दी गई।
मोबाइल पर बात करते सड़क पार कर रही लड़की की ऑटो के धक्के से मौत। मोबाइल पर बात करते हुए सड़क पार कर रही डीएवी आलोक की संगीता शिक्षिका ज्योति कर्ण को ऑटो ने धक्का मार दिया। उन्हें गंभीर हालत में हिनू स्थित सृष्टि अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। बता दें, हादसा शुक्रवार को दिन के तीन बजकर तीस मिनट में हुआ। वह डीएवी आलोक में पाँच वर्ष से काम कर रही थी। हादसा जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र के बिरसा चौक स्थित नागेश्वर महतो पेट्रोल पंप के पास हुआ है। झारखंड में ओमिक्रोन के लेकर संशय। देश में एक और नए वेरिएंट ओमिक्रोन को लेकर दिशा निर्देश जारी हो रहे हैं, वहीं झारखंड में स्वास्थ्य विभाग इसे लेकर अभी तक संशय की स्थिति में है, क्योंकि अब तक यहां ओमिक्रोन की आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है। हालांकि राज्य में जिस तरह संक्रमण फैल रहा है, उससे विशेषज्ञ मान रहे हैं कि यह ओमिक्रोन हो सकता है। संशय की स्थिति होने से ओमिक्रोन पर स्वास्थ्य मंत्रालय के आदेश और गाइडलाइन को जारी नहीं किया जा पा रहा। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों का कहना है कि ओमिक्रोन की पुष्टि हो जाती तो उसके हिसाब से ठोस रणनीति बनाने में मदद मिलती। नए वेरिएंट को लेकर containment zone, micro containment zone और अन्य एहतियात उसी हिसाब से बरते जाते। टाटा ग्रुप की सभी कंपनियों में यात्रा पर लगी रोक। कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर को देखते हुए टाटा ग्रुप की सभी कंपनियों ने यात्रा पर रोक लगा दी है। बता दें, कंपनी प्रबंधन ने एहतियाती कदम उठाते हुए कर्मचारियों के गैर जरूरी बिजनेस यात्रा या घरेलू या विदेशी हवाई यात्रा सहित ट्रेन और रोड यात्रा पर रोक लगाने का आदेश दिया है। साथ ही टाटा स्टील ने टीईएचपी हनीमून पैकेज और हॉलीडे होम सुविधा की बुकिंग पर अस्थायी रूप से रोक लगाने की घोषणा की है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए कंपनी प्रबंधन ने पूर्व से बुकिंग कराए कर्मचारियों से आने वाले समय में यात्रा पर जाने को लेकर विचार करने को कहा है। झारखंड के पांच बड़े शिक्षण संस्थानों में इनोवेशन को बढ़ावा देने की तैयारी। झारखंड के पांच बड़े शिक्षण संस्थानों में इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी आईएसएम धनबाद को सेंटर बनाया गया है। इन संस्थानों में BIT Mesra, BIT Mesra Deoghar, central university Ranchi, Rai university और चाईबासा इंजीनियरिंग कॉलेज शामिल हैं। बता दें, आईआईटी आईएसएम इन संस्थानों में इनोवेशन और स्टार्टअप कल्चर को बढ़ावा देने के लिए रोड मैप तैयार कर रहा है। इसके लिए इन संस्थानों के साथ आईआईटी आईएसएम के विशेषज्ञों के साथ वार्ता हो चुकी है। अगले दौर की बैठक चौदह व पंद्रह जनवरी को प्रस्तावित है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा का भक्ति गीत सोशल मीडिया में बटोर रहा सुर्खियां। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा गाया गया भक्ति गीत सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रहा है। बता दें, उन्होंने भगवान कृष्ण राधा पर अपन मन की मैं जानूं, सांसों की माला में सुमिरूं मैं, आ पिया इन नैनों में, जिन नैन में पिया बसे भला दूजा कौन समाए, नील गगन से भी परे सैया जी, अब किस्मत के हाथ में गीत को भक्तिमय में अंदाज में गाया गया है। बता दें, सोशल मीडिया पर छः मिनट तैंतालीस सेकंड के इस वीडियो को केंद्रीय मंत्री ने अपने अकाउंट से पोस्ट नहीं किया, बल्कि यह कई अन्य अकाउंट पर चल रहा है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के सम्मान में लगातार कमेंट आ रहे हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.